दोस्तों, आप लोगों के काफी सारे कमेंट आते रहे हैं कि A3 printer के बारे में बताइए, तो इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही professional photo studio and lab के लिए एक बिल्कुल प्रोफेशनल फोटो प्रिंटर जो A3 तक साइज का जो है पेपर पर फोटो प्रिंट करके देगा, यानी कि बेहतरीन क्वालिटी वाला फोटो प्रिंटर की हम लोग बात करने वाले हैं। और ये प्रिंटर है एप्सन का EcoTank L8180 यानी 8180 Multifunction Printer। ये एक बहुत ही बेहतरीन A3 साइज का फोटो प्रिंटर है। जिन लोगों का प्रोफेशनली काम है, बड़ा काम है, बड़ा प्रिंटर चाहिए, बहुत ही ज्यादा प्रिंट आउट निकालना है, फोटो ज्यादा से ज्यादा निकालना है, या फिर फोटो की क्वालिटी में आपको बड़े पेजेस निकालने होते हैं, किसी बिल्डिंग वगैरह का डिजाइनिंग्स वगैरह का काम कर रहे हैं, वो सारी चीजें निकालनी है आपको, आर्किटेक्चर वगैरह का काम करते हैं, आर्किटेक्ट वगैरह हैं, उससे रिलेटेड कोई भी डिजाइनिंग्स वगैरह निकालना है, तो ये प्रिंटर बिल्कुल आपके लिए हो सकता है, क्योंकि ये बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी निकालेगा। 6 कलर के साथ में आता है, इसके अंदर 6 कलर डलेगा। यही रीजन है कि ये प्रिंटर बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी जो है प्रिंट आउट निकाल करके आपको देता है। अगर इसके टाइप की बात करें तो चूंकि मैंने पहले ही बताया कि मल्टी फंक्शन प्रिंटर है, यानी कि इसमें जो है आप print, scan, copy and duplex printing कर सकते हैं। दोनों साइड में जो है आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। इसके साथ में इसके अंदर सीडी एंड डीवीडी प्रिंटिंग के लिए भी सुविधा इसके अंदर है, जिसका चलन अब तो खत्म हो गया है, अब डीवीडी एंड सीडी आती नहीं, लेकिन इसका डिजाइन चूंकि पहले का बना हुआ है इसीलिए अब भी ये जो है रन कर रहा है, जिसकी अब हमें जरूरत नहीं पड़ती। बाकी कनेक्टिविटी की अगर हम बात करें तो इसके अंदर आपको मिल जाता है डायरेक्ट प्रिंटिंग एसडी कार्ड से, यानी कि डायरेक्ट आप जो है कैमरे से एसडी कार्ड निकालिए और डायरेक्ट एसडी कार्ड इसके अंदर डालिए और डायरेक्ट स्क्रीन पर इसके अंदर डिस्प्ले लगा हुआ होता है, उसमें देख करके आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। पेन ड्राइव से भी जो है आप डायरेक्ट जो है इससे प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। इसके अलावा यूएसबी पोर्ट है ही है, वायरलेसली कनेक्ट कर सकते हैं, वाईफाई डायरेक्ट है एंड ईथरनेट सब कुछ है, यानी इंटरनेट प्रिंटिंग भी है। और बाकी एसडी कार्ड स्लॉट इसके अंदर है ही, यानी कि हर तरह से बिल्कुल फुल फ्लैश है, कोई भी फीचर जो है ऐसा नहीं है जो इसके अंदर ना हो। आप हर तरह से कैसे भी आप प्रिंट आउट इसका निकाल सकते हैं। डिस्प्ले की बात करें तो इसके अंदर कलर टच स्क्रीन जो है डिस्प्ले है 10.9 सेंटीमीटर का, जिस पर आराम से आप जो है उसके अंदर जो मेमोरी वगैरह है उसको ओपन कर सकते हैं, इमेजेस को ओपन करके उसको देख सकते हैं, उसको अलाइन कर सकते हैं और उसके बाद जो है आप उसको प्रिंट आउट दे सकते हैं। फुल फीचर से लेस है बिल्कुल। कलर की बात करें तो 6 कलर इसके अंदर डलेगा। 115 इको टैंक पिगमेंट इंक इसके अंदर डलता है, जिसके अंदर black, photo black, cyan, yellow, magenta और ग्रे कलर इसके अंदर डलता है। ये सारे कलर जो है आपको इजीली मिल जाते हैं, आप वहां से लेकर के जब भी खत्म होता है तो आप इजीली रिफिल कर पाएंगे और फिर दोबारा से आप इसको रन कर पाएंगे।
इसके अलावा जो है प्रिंट स्पीड की बात करें तो 16 पेज, एक्चुअली फोटो क्वालिटी की हम बात कर रहे हैं, जो स्टैंडर्ड जो नॉर्मल क्वालिटी होती है वो तो बहुत ज्यादा है, जस्ट इससे डबल है जो मैं बताने वाला हूं, जस्ट इससे डबल है नॉर्मल क्वालिटी कलर का। लेकिन फोटो क्वालिटी की अगर हम बात करें आईएसओ स्टैंडर्ड की तो 16 पेज पर मिनट जो है इसका मोनोक्रोम में है और 12 पेज पर मिनट जो है ये कलर में जो है प्रिंट करके देगा। और 25 सेकंड के अंदर मात्र जो है 10 इंटू फिफ्टी सेंटीमीटर का फोटो जो है आपको निकल करके मिल जाता है। तो इसकी प्रिंट की जो स्पीड है वो बहुत ही ज़्यादा है, ज़्यादा बड़ा काम है जिन लोगों का, उनके लिए बिल्कुल ज़बरदस्त प्रिंटर हो सकता है। इसके अलावा डुप्लेक्स प्रिंटिंग की अगर हम बात करें तो ए फोर साइज के अंदर जो है ये 6 पेज पर मिनट जो है मोनोक्रोम में निकाल करके देगा और 5 पेज पर मिनट जो है ये कलर पेज में निकाल करके देगा, जो कि एक बहुत बड़ा स्पीड है दोनों साइड से अगर निकालने की बात की जाए तो। इसके अलावा जो है बॉर्डरलेस प्रिंटिंग ये देता है, चारों साइड से 0 एम एम का जो है आपको मार्जिन देखने को मिलता है। जबरदस्त क्वालिटी के साथ में आपको बिल्कुल बॉर्डरलेस प्रिंटिंग क्वालिटी आपको देने वाला है। पेपर वेट की बात करें कि कितना जीएसएम में ले पाएगा तो ये 64 से लेकर के 300 जीएसएम तक जो है ये पेपर को एक्सेप्ट करेगा, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। इसके साथ में ही ऑटो डुप्लेक्स प्रिंटिंग की अगर हम बात करें तो ए फोर तक का साइज जो है ये एक्सेप्ट करेगा और इसके अलावा मैक्सिमम कॉपी इसके अंदर 99 कॉपी जो है आप ऑर्डर दे पाएंगे, जिसको एक कॉपी करता हुआ चला जाएगा। और कॉपी के अंदर मैक्सिमम साइज की बात करें तो वो लीगल साइज तक कॉपी कर सकते हैं। और बाकी जो है पेज सपोर्टेड की बात करें प्रिंटिंग के लिए तो ए थ्री प्लस से लेकर के ए थ्री प्लस, ए थ्री और उसके अलावा जितने सारे साइज हैं वो सारा का सारा साइज जो है स्क्रीन पर मैं आपको दे रहा हूं, यानी A four, A three, A three plus ये सब तो है ही है, साथ में बाकी सारे जो पेजेस हैं उन सब का स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा। ये सारे के सारे पेज को बिल्कुल ईजिली सपोर्ट करेगा। इसके अलावा पेपर ट्रे कैपेसिटी की अगर हम बात करें तो ए फोर साइज का जो प्लेन पेपर होता है वो इनपुट के अंदर 100 सीट जो है ले लेगा ये, और आउटपुट में 50 सीट ले लेगा। और फोटो पेज अगर आप लगाते हैं इनपुट में तो 20 सीट जो है आप इसके अंदर रख सकते हैं इनपुट ट्रे के अंदर। पेज यील्ड की अगर हम बात करें तो 2300 पेज हाई क्वालिटी में जो है ये प्रिंट करके आपको देगा, जो कि बहुत अच्छा है। यानी कि कुल मिला जुला करके पेपर कॉस्ट आपका कम आने वाला है। पावर कंजप्शन की बात करें तो जिस वक्त ये प्रिंटिंग कर रहा है उस समय 17 वाट का कंजप्शन है, यानी कि बहुत ही कम कंजप्शन है। इतना बड़ा प्रिंटर होने के बाद भी बहुत ही कम कंजप्शन है। स्लिप मोड के अंदर 0.8 वाट लेगा और रेडी मोड के अंदर जो है 7.5 वाट लेगा, ऑफ पोजीशन में 0.3 वाट लेगा। यानी कुल मिला जुला करके जो पावर का कंजप्शन है वो बहुत ही कम है। इजीली जो है आप एक कोई भी यूपीएस रखे हैं छोटा सा तो उस पर जो है आप इसको ऑपरेट कर पाएंगे पूरे दिन। बाकी रेजुलेशन की बात करें तो बहुत ही हाई रेजुलेशन के अंदर ये जो है प्रिंट आउट आपको देता है। सत्तावन सौ साठ इंटू चौदह सौ चालीस डीपीआई का इसका रेजुलेशन है।
और प्रिंटर के वेट की बात करें तो 11 किलो 100 ग्राम जो है इसका वजन है, यानी 11.1 केजी इसका वेट है। बाकी वारंटी वन ईयर की ऑन साइट वारंटी के साथ में ये आपको मिलता है। तो अगर प्रोफेशनल स्टूडियो के लिए बहुत ही प्रोफेशनल अगर आप जो है एक प्रिंटर ढूंढ रहे हैं ए थ्री के साथ में, तो बिल्कुल इसके साथ में जाना चाहिए। ज़बरदस्त प्रिंटर हो सकता है आपके काम के लिए अगर इस टाइप की आपकी रिक्वायरमेंट है तो। प्राइस की अगर हम बात करें तो ये हमेशा पचास हज़ार के आसपास मिल रहा होता है, कभी उससे थोड़ा नीचे कभी उससे थोड़ा ऊपर। तो करंट प्राइस जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, वहां पर आप चेक करें। और साथ में ही यूट्यूब स्टोर का भी मैं लिंक दे रहा हूं, वहां पर भी आप चेक करके एक बार देख लें कि इसका करंट प्राइस क्या चल रहा है। दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर ये वीडियो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।